दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गुजरात चुनाव से पहले हिंदुत्व कार्ड चल दिया है। बुधवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सीएम केजरीवाल ने भारतीय करेंसी पर गांधी जी के साथ भगवान गणेश और देवी लक्ष्मी की फोटो भी लगाने की मांग कर दी है। लेकिन केजरीवाल की इस मांग पर Dilip mandal ने उन्हें बुरी तरह धो डाला और कहा, करेंसी नोट वेश्या के कोठे से लेकर दारू के ठेके तक पर जाते हैं। देवी लक्ष्मी की फोटो करेंसी नोट पर नहीं होनी चाहिए। देवी का रोज अपमान होगा। मैं देवी लक्ष्मी का सम्मान करता हूं। केजरीवाल का क्या है, चार वोट के लिए वे लक्ष्मी का कितना भी अपमान करवा सकते हैं। आदरणीय लक्ष्मी जी की फोटो मटन के दुकान पर जाएगी, उससे लोग गांजा खरीदने लगेंगे। आपको कैसा लगेगा? पब्लिक थूक लगाकर नोट गिनती है। लक्ष्मी जी की फोटो पर जाने कौन कौन थूक वाली उंगली लगाएगा। गलत होगा ये तो। खैर, केजरीवाल ने यह सब गुजरात चुनाव से पहले कहा है। सीएम केजरीवाल ने भारतीय करेंसी पर गांधी जी के साथ भगवान गणेश और देवी लक्ष्मी की फोटो लगाने की भी मांग की है। उन्होंने आगे कहा कि अगर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर होगी और दूसरी तरफ लक्ष्मी गणेश जी की फोटो होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशीर्वाद मिलेगा। सीएम केजरीवाल ने आगे कहा कि लक्ष्मी जी को समृद्धि की देवी माना गया है, वहीं गणेश जी सभी विघ्न को दूर करते हैं, इसलिए उन दोनों की तस्वीरें नोटों पर लगनी चाहिए। इससे हमारी अर्थव्यवस्था सुधरेगी। दिल्ली सीएम ने आगे कहा कि हम सारे नोट बदलने की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो नए नोट छपते हैं उन पर यह शुरुआत की जा सकती है और धीरे-धीरे नए नोट सर्कुलेशन में आ जाएंगे। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कहा, ऐसा क्यों है कि पचहत्तर साल आज़ादी को हो गए हैं, लेकिन देश आज भी विकासशील है और गरीब देश माना जाता है। उन्होंने आगे कहा कि हम सब चाहते हैं कि भारत विकसित देश बने और भारत अमीर देश बने। हम सब चाहते हैं कि हर भारतवासी और भारत का हर परिवार अमीर परिवार बने। केजरीवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बुधवार को कहा कि हम सब देख रहे हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था बहुत नाजुक दौर से गुजर रही है। हम देख रहे हैं कि डॉलर के मुकाबले रुपया प्रतिदिन कमजोर होता जा रहा है। यह सब की मार आम आदमी को भुगतनी पड़ती है। इसमें सुधार करने के लिए मेरी केंद्र सरकार से अपील है कि बड़ा फैसला लें। सुधार के लिए इसके लिए बहुत सारे कदम उठाने की जरूरत है। तो केजरीवाल का मतलब है कि ये नोटों पे अगर छप जाएगी लक्ष्मी और गणेश जी की फोटो तो देश की जो अर्थव्यवस्था वो सुधर जाएगी, जो नाजुक दौर से जो गुजर रही है वो सुधर जाएगी। तो खैर आगे क्या कह रहे हैं केजरीवाल? केजरीवाल ने आगे कहा कि परसों दिवाली थी। दिवाली पर हम सब लोगों ने श्री गणेश और लक्ष्मी जी का पूजन किया। हम सब ने भगवान से सुख शांति की प्रार्थना की। हमने अपने परिवार के साथ ही लोगों की समृद्धि के लिए भी प्रार्थना की। केजरीवाल ने कहा कि हम देखते हैं कि जो लोग व्यापार करते हैं वह अपने यहाँ लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति लगाकर रखते हैं। मतलब मतलब ये कि अगर आप लक्ष्मी गणेश जी की जो मूर्ति लगाते हैं व्यापारी, तो उन्हीं की तरह आप अगर लक्ष्मी मतलब इनका कहने का मतलब है कि जो नोट है उस पर अगर लक्ष्मी की फोटो लग जाएगी तो व्यापारियों की तरह आपका व्यापार बढ़ता रहेगा।
तो खैर आगे क्या कह रहे हैं वो देखते हैं। उन्होंने स्कूल और अस्पताल का जिक्र किया और कहा कि हमें बड़ी संख्या में स्कूल खोलने हैं, अस्पताल बनाने हैं, बहुत बड़े स्तर पर सड़क और इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है, लेकिन एफर्ट्स यानी कोशिशें तभी फल फूलती हैं जब देवी देवताओं का आशीर्वाद होता है। मतलब कि अब स्कूल, कॉलेज और इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने के लिए देवी देवताओं का आशीर्वाद लेना होगा और आशीर्वाद कैसे मिलेगा? वो मिलेगा देश की करेंसी यानी नोटों पर लक्ष्मी जी की फ़ोटो और गणेश जी की फ़ोटो लगाने से। लेकिन लोग जो हैं वो केजरीवाल की इस मांग पर उनको गिरगिट की तरह रंग बदलने वाला बता रहे हैं। खैर आप क्या बता रहे हैं और क्या कहना है आपका, और क्या Dilip mandal ने जो लिखा है उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, उनका बयान जो है वो आप किस तरीके से देखते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहिए ambedkarnama। मेरा नाम पवन है, शुक्रिया।